हालो फ्रेंड्स गुड वॉर्णिंग जीके टिप्स पर एक्जाम मैं अप्पा स्वागत है आज हम लेकर रहा है एक इंट्रेस्टिंग वीडियो जो की करेंट अफ्फियर्स अप्रेल 2021 से रिलेटेड है यह कोशन्स बहुत ही बेस्ट होने वाले हैं क्योंकि इसके सारे कोश सारे एक्जाम में पूछें जाने वाले हैं चलिए कोशन की सुरुआत करते हैं let's see the questions question number one which railway zone has recently become the first fully electrified railway zone in इंडिया हाल ही में कौन सा railway zone भारत में पहला पूरी तरह से विदुत कृत रिल्वे जोन बन गया है वो कौन सा रिल्वे जोन है जो भारत में पहली बार पूरी तरह से विदुत कृत रिल्वे जोन बन गया है तो वो है फ्रेंट सामारा ओप्स नमबर B Western Central Railway अब देख सकते हैं विद दे इलक्रिफाइड औप कोटा चितवर गार रिल्वे इस्टीशन रजिस्थान Western Central Railway बिकॉम दे इंडिया फूर्ली इलक्रिफाइड रिल्वे जोन नेक्स्ट कोश्चन इस साल पहली बार कितने भारते नाविकों ने टोक्यो अलम्पिक के लिए क्वालिफाइड किया है कितने भारते नाविकों ने क्वालिफाइड किया है टोक्यो अलम्पिक के लिए तो वो है हमारा फ्रेंट आप्स नमबर B 4 सेलर्स नेक्स्ट कोश्चन अल्स एक्सक्राइब। अप्रेश नामक इस से लाइक प्रोग्राम में चंदरमा पर एक काले आदमी को उतारने का फैसला किया है. Which of the agency? तो वो है फ्रेंट समरा आप्स नबर D. NASA, NASA, NASA. Also explain, the United States Space Agency, NASA, National Aeronautics and Space Administration, recently took a historic initiative in a space flight program called Artemis have decided to land a black person on the moon. जो की, NASA is to land first woman at the next man at the south pole of the moon by year 2024 में. Next question. Which place has India ranked in the report released by the World Economics Forum on Gender Equality? विश्व आर्थिक, मंच द्वारा, लैंगी, समानता, पर जारी रिपोर्ट में भारत को कौन से स्थान मिला है? कौन से स्थान मिला है, friends? तो वो स्थान मिला है, हमारा फ्रेंस, 140th place. Option नबर D. Explain, India ranked 140 in the 156 country report recently released by the World Economics Forum on Gender Equality, जो की, according to the report, released due to the epidemic in the Corona period, जो की Corona period के ताद. Next question. The Ministry of Road, Transport and Highways has recently set a record of how many kilometers of highways to be built daily in the year 2020 से 21. सड़क परिवहन और राजमार्ग मंद्राले ने हाल ही में एक record बनाया है कि वर्स 2020 से 21 में प्रती दिन कितने किलोमेटर राजमार्ग बनाये जाने हैं? तो वो है, friends, हमरो आप्स नमबर C. 37 किलोमेटर रोड मनाये जाने हैं, अल्सो एक्स्प्रेइन. मिझस्ट्यों रोड रोड राजमार्टर रेच्राक राने हैं ड्रौत रौतर बनाये जारोड ही में अप्रिल 2014 टू एक लाग सेटीज़ और छो सब पचीस किलोमेटर और मार्च बीस दोजार एक किस नेक्स कोशन एंडियन रेलवे है रेसेंटली कॉंप्लिटेट द वर्क अफ द वर्ल्ड हाइस रेलवे बिरिज ओन विच रीवर भारतिय रेलवे ने हाल ही में किस नदी पर दुनिया के सबसे उचे रेलवे पूल का काम पूरा किया है तो वो है फ्रेंट्स अप्जांबर डी चेनव रीवर के ऊपर भारती रेलवे ने हाल ही में दुनिया के सबसे उचे रेलवे पूल पर काम किया है तो वो रीवर कौन सी है तो वो रीवर है हमारी फ्रेंट्स है रिवर अल्सो एक्स्प्लें इंडिया रिल्वेय वर्क फॉर अर्क अप व्ल्ड हाइस रिल्वेय ब्रीज ओवर देट चेनव रिवर जो की जम्मु कस्मीर में इस ब्रीज इस पर्ट अप अधूर श्री नगर नेक्स्ट गॉस्ट इन्विश सिटी चीफ मनिस्टर योगी अ घर का उद्गाटन किया है तब वो है फ्रेंट समर आप्स नंबर बी गॉरक पूर एक्स्प्लेंट चीफ मनिस्टर योगी अधितना है रिशेंट्ल इनुग्रेटेट दा साहिट शाफ उल्ला खांचू इन गॉरक पूर विच इस पुरवांचल एरिया जो की पुरवांच इक्सरसाइस हाज बेन ओर्गनाइज बिट्वें इंडिया और विच कांट्री एड बाकलो इन चंबा दिस्टिक ओफ हिमाचल प्रदेश हाली में हिमाचल प्रदेश में चंबा जिले के बाकलो में भारत और किस देश के बिच एक वर्ज प्राखार अभ्यास आवजित किय गया है ता वो है फ्रेंस अमरा आप्स नमबर दी अमेरिका अमेरिका के साथ अलस एक्स्प्लें एवर्ज प्राहर एक्सराइस हाज बेट्वें इंडिया और यूस रिसेंटल इस्टिक ओफ हिमाचल प्रदेश दा में अब्जेक्तिव उन विच तू प्रोमोट इनकुवेटर एरिया 120 है रिसेंटली लॉंच्ट विच एप्टू स्कैन डोकुमेंट्स गूगल के इन हाउस इनकुवेटर एरिया 120 ने हाल ही में दस्तावेजों को स्कैन करने के लिए कौन सा अप लॉंच किया है ता वह है फ्रेंस अप्स नमबर एक गूगल स्टॉप त लिखे बताते हैं गूगल इन हाउस इनकुवेटर एरिया 120 रिसेंटली स्कैन डोकुमेंट्स वित कैम स्कैनर और माइक्रोफ लेंस ए गूगल स्टैक अप्ट वॉंच्वेटर एरिया 120 के ताहत दस्तावेजियों के इसली हम स्कैन कर पाएंगे इस एप के ताहत नेक्स्ट कॉस्ट्यों कि विच अप्ट फ्रॉंग कॉंट्रिस है डिसेंटली रेजिस्टर दो वर्ल्ड फॉस्ट कोविट-19 वैक्षीन फॉर एनिवल्स हाल ही मैं निमलिखित में से किस देश ने जनवरों के लिए दुनिया का पहला कोविट-19 वैक्षीन पंजिकृत किया है वह खुर्डिक वैक्षीन फॉर्ट फॉर्ट रशीयर में से वंची इस ने मिवल्स पैस ने का विच्ट वैक्षीन बनाया है तो वह ए फ्रेंग समर्प्स नंबर दी ऑस्तरलिया ओंध टेम एस। explain the australia women team recently set a world record of winning 22 consecutive odi he has broken the 17 years old record of competitor former captain ricky ponting का record तोड़ा है next question which state has recently become the world largest infection hotspot of corona हाल ही में कौन सा राज करोना रोग्यों का दुनिया का सबसे बड़ा संक्रमन hotspot बन गया है वो कांसा राज्य है तो वो राज्य है हमारा है option no.d maharashtra explain the state of maharashtra in india has become the world largest infection hotspot of corona patient next question which day is celebrated which day is celebrated all over the world on 7 April 7 April को पूरे विश्व में कौन सा दिवस मनाया जाता है कौन सा दिवस मनाया जाता है friends 7 April को तो वो दिवस है friends हमारा option no.a world health day option no.a world health day explain world health day is celebrated worldwide on 7 April को जो कि in the year of 1948 the world assembly has organized the world health day the purpose इसका purpose celebrating this day is to make people worldwide health constitution next question which Indian female wrestler become the youngest female wrestler in the country to qualify for the Olympic Games at the age of 18 कौन सी भारतिय महिला पालवान 18 वर्स की आयू में Olympic खेलों के लिए क्वालिफाई करने वाली देश की सबसे कम उम्र की महिला पालवान बनी है वो कान सी भारतिय महिला है तो वो है फिरेंट समारी शोनम मलिक option no.a important question है फिरेंट इंडिया female wrestler Sona Malik has recently qualified for the Olympic Games at the age of 18 young women have become the wrestler C recently won the silver medal in the women 62 KZ wrestler class in Asian Olympic qualifier next question इंडिया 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 विच कौन्री है रिसेंटली sign an agreement for cooperation in the Gaganyan Mission भारत और किस देश ने हाल ही में Gaganyan Mission में सहयोग के लिए एक समझोता पर हस्ताक्चर किये है वो कान सा country है तो वो country है फ्रेंट समारी option no.a see France explain India and ISRO has France Space Agency recently collaborate on India's first manned space mission Gaganyan Mission the agreement has been signed for ISRO has announced support from France CNES to support the Gaganyan Mission and serve as its sole European partner in the task next question in which state is the Sayidri Tiger Reserve located Sayidri Tiger Reserve किस राज्य में इस्तित है किस राज्य में स्तित है friends तो वो राज्य हमारा option no.a D. Maharashtra में located explain Sayidri Tiger Reserve is reserved in the state of Maharashtra created by the Indian government जो कि 2008 में located in the Sayidri Range of Western Ghats of Maharashtra next question which country has stopped the 221 Global Energy Transition Index ETI कौन साथ देस 2021 Global Energy Transition Index ETI में top किया है कौन साथ देस 2021 में top किया है Global Energy Transition ETI में तो वो देस है friends हमारा option no.a Sweden Sweden explain India rank जो इंडिया का rank 87 अथा Global Energy Transition Index इंडिया has been ranked at the 87th position of among extra-pandral countries me the top 10 countries in the index were the western and northern European countries and Sweden is the first position other countries ke mukhavel and the Switzerland 4 पूचिशाव आशे 5, Finland 6, United 7, New Zealand 8, France 9 and Iceland was the 10th position next question What is the rank of India in the world price freedom index 2021 विश्व प्रेश स्वादंतरा सुची करन में 2021 में भारत का स्थान क्या है भारत का स्थान क्या है वोड प्रेश फ्रीडम इंडेक्स में तो वो है फ्रेंट सामारा option number B. 1122 बास्थान है next question What is the theme of Earth Day 2021 पृत्वी दिवस 2021 का विशाय क्या है प्रिखिवी दिवस 2021 का विशा है क्या है तो विशा है फ्रेंट समारा अप्स नमबर ए रेस्टोर आवर अर्थ रेस्टोर आवर अर्थ नेक्स्ट कोशन फ्रेंच नेवी बटालियन इक्सरसाइज वरुना 2021 इस सेडूल टो बी कंडुक्टेड इन अरबियन सीफ फ्रम 25 अप्रेल 2021 भारती और फ्रांसी नौशेना दुप्स नमबर अभ्यास वरुना 2021 के किस संसकरण को अरब सागर में 25 अप्रेल 2021 से आयोज़ित किया जाना है तो वो है फ्रेंच अमर आप्स नमबर बी नाइन तीन्थ भारती और फ्रांसी नौशेना दुप्स नमबर अभ्यास जोकी वरुना 2021 में 25 अप्रेल 2021 से आयोज़ित किया जाना है वो नाइन तीन्थ है नेक्स कोस्टइन जोकी अप्रेंचे संगठं दोरह प्रकासित किया जाता है तो वो है अमरे आप्स नमबर इकनामिक्स फॉर्म आप्स क्वश्ट व्यक एलमिक्स नंज्प्वॉर्टम कोश्यभड अबिक जाना है प्रेंच अमरेंच नमबर सैंदी reicht किस ने ग्रीस के साथ अपनी सबसे बड़ी रक्षा खरीद सौधे पर हंस्ताक्षर किये है तो वो है फ्रेंट्स हमारा option number A, इस्राइल ने, इस्राइल ने सबसे बड़े हंस्ताक्षर साइन किये है Next question, which country has stopped the world price freedom index 2021 तो वो है फ्रेंट्स यह कुश्चन हमने पढ़ा फ्रेंट्स तो वो है हमारा option number B, Norway which country has stopped the world price freedom index 2021, किस देश ने विश्यो प्रेश स्वातंत्रा सुची कांग 2021 में सिर्थ अस्थान प्राप्त किया है स्वातंत्रा सुची कांग में तो वो है फ्रेंट्स नमारा नौर्वे Next question which film has won the best picture award at the 93rd Academy Award for Oscar 2021 किस film ने 93 वे Academy प्रुषकार या Oscar 2021 में स्वार फ्रेश फिल्म का प्रुषकार जीता है तो वो है फ्रेंट्स अमारा option number C, Nomad Land Nomad Land option number C, Nomad Land Next question, the last question Prime इंट्स इंट्रेंट्र मोजी has recently released the Hindi translation of the book Odisha It is written by whom प्रधान मंत्री श्री नरिंद मोदी जी ने हाल ही में Odisha इतिहास पुस्टक का Hindi अनुवाद किसके द्वारा लिखा गया है तो किसके द्वारा लिखा गया है तो वो लिखा गया Dr. Hare Krishna Mat अब समब Dr. Hare Krishna Mat So ये friends हमारे इंट्रेस्टिंग वीडियो थे जो कि current affairs अप्रेल से related थे अगर इफ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब और सब्सक्राइब और सपोर्ट मी थांक्यू थांक्स अलोट इंट्रेस्टिंग प्लीजी बाइक पॉ्टस्टर नगाँ